हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे PHP Operators के बारे में। देखिए यहाँ पे इसके पहले हमने दो ऑपरेटर्स के बारे में बात की है। एक तो थे अर्थमेटिक, अर्थमेटिक ऑपरेटर, जिसको हम प्लस माइनस इंटू डिवाइड इस प्रकार के जो ऑपरेटर हैं इनके बारे में पढ़ा, जो कि बेसिक कैलकुलेशन के संबंध में थे। दूसरे पढ़े हमने कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन का मतलब होता है कि आ, ए, ए और जो बी हमने ली है उसमें बड़ा छोटा दिखाना, इक्वल टू करके दिखाना, नॉट इक्वल टू करके दिखाना, यानी कि कंपेयर करना, यानी कि दोनों के बीच में तुलना करना, इस प्रकार के ऑपरेटर के बारे में हमने पढ़ा है। अब इसके बाद हम जो, जो ऑपरेटर बचे हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि इंक्रीमेंट और Decrement ऑपरेटर की बात करें, इसके अलावा Logical ऑपरेटर्स की बात करें, String ऑपरेटर की बात करें, या फिर Assignment ऑपरेटर। तो इन चारों ऑपरेटर्स के बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं और PHP Operators हमारा ये भी कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं Assignment ऑपरेटर की। बेसिक में आपको एक ओवरव्यू देता हूँ यहाँ पे, फिर हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे। यहाँ देखिए पहला जो ऑपरेटर होता है वो होता है Assignment ऑपरेटर। Assignment कौन सा? सिर्फ इक्वल करके, मतलब बराबर, यानी कि x में किसकी वैल्यू आएगी, x में आएगी y की वैल्यू। यहाँ पे हम देख सकते हैं, और यहाँ ये सेम टू सेम आप देख सकते हैं इस प्रकार, यानी कि जो राइट साइड में है, राइट साइड के जो, जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू कहाँ ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, लेफ्ट में। इसको बोलते हैं नॉर्मल Assignment, ठीक है। फिर उसके बाद प्लस Assignment करके अगर बात करें तो प्लस और असाइन करने की बात करें तो यहाँ पे हम एक चीज़ लेते हैं, जैसे x है, x की वैल्यू हम लेते हैं टेन और y है, y की वैल्यू ले लेते हैं ट्वेंटी, ठीक है। और अगर बात करें इसमें हम करते हैं तो y में कितनी वैल्यू है, y में ट्वेंटी है, x में कितनी है टेन, तो दोनों की जोड़कर कहाँ चली जाएगी, x में चली जाएगी। इसका मतलब यही हुआ कि x बराबर x प्लस y, यानी कि x में यहाँ पे टेन है और y में कितनी है ट्वेंटी, दोनों में जो है यहाँ पे प्लस होगा और यहाँ पे चला जाएगा थर्टी, यानी कि यहाँ पे हम देखें तो ये हो जाता है इस प्रकार से, यानी कि एडिशन Assignment बोलते हैं इसको। फिर बात करें मल्टीप्लिकेशन, मतलब सॉरी यहाँ माइनस की बात करें तो इसकी वैल्यू हम चेंज कर देते हैं। जैसे मान लीजिए इसकी वैल्यू हमने थर्टी कर दी एक्स की और इसकी वैल्यू कर दी हमने ट्वेंटी, और अगर हम इस प्रकार का काम करते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स में से माइनस होगा ट्वेंटी, यानी कि बचेगा कितना टेन, और चला कहाँ जाएगा, चला जाएगा एक्स में। इसको बोलते हैं सब्सट्रैक्शन, ठीक है, इसको सब्सट्रैक्शन Assignment बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो यहाँ पे ये दोनों वैल्यू में से कोई भी ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स और वाई को मल्टीप्लिकेशन होगा, यानी कि थर्टी और ट्वेंटी को मल्टीप्लाई अगर करें तो कितना आता है, ये आता है इस प्रकार से, ठीक है। तो ये चला कहाँ जाएगा, ये एक्स में चला जाएगा, मतलब यहाँ पे ये वैल्यू चली जाएगी। इसके अलावा अगर बात करें डिवाइड की तो डिवाइड में वही काम होता है, जैसे थर्टी है और यहाँ ले लेते हैं हम सिक्सटी, सॉरी सिक्स ले लेते हैं, मतलब एक्स की वैल्यू ले लेते हैं थर्टी और वाई की वैल्यू ले लेते हैं सिक्स। तो यहाँ पे भाग दिया जाएगा किसका, सिक्स का, और आएगा कितना आंसर, छः पंचा तीस, यानी कि पाँच आएगा। तो पाँच कहाँ स्टोर हो जाएगा, यहाँ पे, ठीक है, डिवाइड Assignment है। फिर आता है एक मॉड्यूलस Assignment. मॉड्यूलस Assignment का मतलब होता है कि शेषफल यानी रिमाइंडर निकालता है। रिमाइंडर कैसे, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम देते हैं तीस और बाई की वैल्यू दे देते हैं सिक्स सेवन, ठीक है, तो सेवन का अगर भाग देंगे इसमें कितना आएगा, यहाँ तो ट्वेंटी एट तक जाएगा सात बार, बचेगा कितना दो, तो दो निकल कर कहाँ चला जाएगा, दो निकल कर चला जाएगा बाय में। तो इस प्रकार इसको बोलते हैं मॉड्यूलस, यानी कि इसको बोलते हैं डिवीज़न, इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन। और यहाँ पे हमने सभी चीज़ों को देख लिया। चलिए हम इनका जो है यहाँ पे वी एस कोड को ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने वी एस कोड को ओपन करके रखा हूँ और हम करते हैं यहाँ पे जैम्प को ओपन। जैम्प को जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखिए अपाचे को स्टार्ट करना है और दूसरा MySQL को स्टार्ट करना है और इसको मिनिमाइज़ कर देना है, ठीक है। मिनिमाइज़ जैसे करोगे तो आप देखिए नोटिफिकेशन बार में आपको जैम्प स्टार्ट होकर मिल गया है। और यहाँ पे देखिए हम चार ऑपरेटर के बारे में बात करते हैं, इंक्रीमेंट और decrement operator, logical operator, string operator, assignment operator. तो Assignment ऑपरेटर की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखिए मैंने लास्ट में लिख कर रखा हूँ ये, ठीक है। यहाँ देखिए ये है PHP Assignment ऑपरेटर। तो यहाँ देखिए यहाँ पे अगर बात करें x बराबर टेन, x बराबर टेन मतलब यहाँ पे हम देखें तो टेन कहाँ चला जाएगा, टेन चला जाएगा x में। तो हम इसको रन करके देखते हैं, ठीक है। इसको कमेंट से हटाने के लिए पता है आपको, कंट्रोल के साथ आप स्लैश बटन दबाएंगे और यहाँ पे जाओगे, कहाँ पे हमारे जो, जो भी हमारा ब्राउज़र है, ठीक है, ब्राउज़र में जाओगे और यहाँ पे टाइप करोगे लोकल होस्ट, कैपिटल ऑफ कर देते हैं, स्लैश एस एस डब्ल्यू, ठीक है। उसके बाद स्लैश करके हमारा जो प्रैक्टिस डॉट पी एच पी नाम से एक फाइल है उसको हम ओपन करेंगे। तो यहाँ आप देख सक रहे हैं हमने एक्स को प्रिंट किया है। एक्स को क्यों प्रिंट किया है, देखिए यहाँ पे एक्स को प्रिंट किया हमने ई को लगाकर, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो है हमारा देखिए एक्स बराबर ट्वेंटी लिया है और फिर एक्स बराबर हमने क्या लिया है, हंड्रेड लिया है। तो यहाँ प्लस Assignment करके लिखा। प्लस Assignment का मतलब होता है कि x की वैल्यू यहाँ पे जुड़ जाएगी किसमें, हंड्रेड में। एक्स की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी, और x में फिर से आ रहा है क्या, हंड्रेड, यानी कि x में जो वैल्यू है ट्वेंटी वो फिर से हंड्रेड में जुड़कर क्या हो जाए, x में ट्रांसफ़र हो जाए। तो आंसर क्या आना चाहिए, वन ट्वेंटी आना चाहिए, ठीक है। तो हम इसको भी रन करके देखते हैं। देखिए वन ट्वेंटी आया, पर इनमें दोनों में वी आर आना चाहिए। वी आर कैसे, यहाँ इसके बाद आप इको करके लगा सकते हैं, ठीक है। इको करके हम यहाँ पे डबल कोट के अंदर क्या ले लेते हैं, वी आर टैग लगा लेते हैं एच टी एम एल का, और लास्ट में सेमी कॉलन लगाना यहाँ कंपलसरी है, यानी कि टर्मिनेट करना है स्टेटमेंट को तो कंपलसरी हो जाता है। देखिए दोनों अलग अलग लाइन में शो हो गए, मतलब पहली बार में टेन आया, दूसरी बार में प्लस करके कितना आया, वन ट्वेंटी आया। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे किसकी, माइनस की, यानी कि फिफ्टी जो है पहले से है उसमें थर्टी माइनस हो जाए, थर्टी माइनस होगा तो कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा। और इको करके हमने एक्स को प्रिंट करे हैं, तो यहाँ पे इसको प्रिंट करके देखें, देखिए ट्वेंटी आ रहा, पर ट्वेंटी कैसा आ रहा है, ट्वेंटी बी आर लगा के आना चाहिए। फिर से इको लो और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, डबल कोट के अंदर बी आर, बी आर आपको H T M L tag लिखना है और लास्ट में आपको सेमी कॉलन लगाना है, ठीक है। और उसके बाद आप इसको रन करोगे, रन करोगे तो ट्वेंटी आपका अलग लाइन में आ गया। उसके बाद हम बात करते हैं किसकी, इंटू की। इंटू मतलब मल्टीप्लाई होकर फाइव पहले से है एक्स में और उसके बाद एक्स में फिर से हम सिक्स दे रहे हैं, परंतु गुणा करके क्या आना चाहिए, इसमें आंसर आना चाहिए। फाइव इंटू सिक्स क्या आएगा, थर्टी, और इको करके एक्स को प्रिंट कर लिए। और अब हम बी आर सब में लगा देते हैं। बी आर क्यों लगा देते हैं, यहाँ नीचे बी आर लगाओगे तो ये अलग लाइन में से होगा, ठीक है। इसको हम जो है कमेंट लाइन से बाहर कर देते हैं। देखिए यहाँ थर्टी आ गया क्योंकि फाइव इंटू सिक्स थर्टी। फिर हमने बी आर यहाँ पर लगाया और नेक्स्ट वाला जो है कौन सा है, स्लैश। तो स्लैश बताया मैंने, जैसे यहाँ पे अगर फिफ्टीन में हम भाग देते हैं चार का तो कितना आएगा, यहाँ पे भाग आएगा बारह, यानी कि चार तिया बारह, यानी तीन बार आएगा और फिर दशमलव लगा कुछ जो है उसका आंसर आएगा दशमलव के बाद। तो डिवाइड करके यहाँ एक्स में प्रोवाइड हो एक्स की वैल्यू, तो यहाँ पे हम बी आर लगाए और इसको हम रन करके देखते हैं। तो देखिए थ्री पॉइंट सेवन फाइव। अगर मैं इसका वैल्यू चेंज कर देता हूँ, जैसे मान लीजिए इसका वैल्यू मैं कर देता हूँ सिक्सटीन, तो अब पूरा पूरा भाग चला जाएगा, यानी कि फोर आएगा। देखिए फोर आ गया, तो आप ये करके देख सकते हैं। फिर हमने यहाँ बी आर लगाया और नीचे चल के हम करते हैं यहाँ पे फिर से चेंज, यानी कि एक्स में टेन है और फिर एक्स में मॉड्यूलस मतलब रिमाइंडर निकालना है फोर का। तो फोर का अगर इसमें कितने मतलब डिवाइड करेंगे हम तो कितने बार जाएगा, टू टाइम्स, है ना। और टू जो है इसका रिमाइंडर बच जाएगा, और रिमाइंडर कहाँ स्टोर हो जाएगा, एक्स में स्टोर हो जाएगा। और एक्स को हमने यहाँ पे प्रिंट कर दी इको के माध्यम से। फिर से देखिए यहाँ पे टू, ठीक है, टू रिमाइंडर आ गया। आई होप ये Assignment ऑपरेटर आपको समझ में आ गया होगा। हम इसको कर देते हैं कमेंट लाइन। कमेंट लाइन क्यों कर देते हैं, हम दूसरे ऑपरेटर के बारे में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए यहाँ चलते हैं हम किसमें, ये हमने सारी चीज़ें देख ली। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो ऑपरेटर है वो है इंक्रीमेंट और Decrement ऑपरेटर। और ये चार प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे। एक तो दिख रहा है प्री इंक्रीमेंट। प्री इंक्रीमेंट का मतलब देखिए एक्स जब प्रिंट होगा उसके पहले ही प्लस प्लस यानी कि एक प्लस हो जाएगा। जैसे मान लीजिए टेन दिया है तो अगर प्लस प्लस हमने पहले लगा दी तो यहाँ नेक्स्ट टाइम जो प्रिंट है वो क्या होगा, इलेवन होगा। और अगर पोस्ट इंक्रीमेंट की बात करें तो ये बाद में होगा, यानी प्रिंट हो जाएगा टेन, परंतु नेक्स्ट टाइम जब प्रिंट होगा तो वो इलेवन प्रिंट करेगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। माइनस माइनस इंक्रीमेंट यानी कि अगर आपने टेन दी एक्स की वैल्यू और फिर से आप प्रिंट कर रहे हैं तो आप नाइन प्रिंट देखोगे यहाँ पे, क्यों, क्योंकि पहले ही माइनस कर चुका है। और अगर आप बाद में माइनस करते हो पोस्ट Decrement, ये Decrement ऑपरेटर है माइनस वाले और प्लस वाले इंक्रीमेंट ऑपरेटर है, ठीक है। तो एक पहले प्री इंक्रीमेंट हो रहा है यानी कि प्री इंक्रीमेंट, और एक बाद में इंक्रीमेंट हो रहा है यानी कि पोस्ट इंक्रीमेंट। और ये पहले Decrement हो रहा है यानी कि प्री Decrement, और बाद में Decrement हो रहा है यानी कि पोस्ट Decrement. तो ये बाद में यहाँ पे घटाएगा। जैसे मान लीजिए हमने टेन है तो टेन तो टेन प्रिंट कर देगा, पर नेक्स्ट टाइम आएगा तो नाइन प्रिंट करेगा। तो ये हम देख सकते हैं। चलिए इनको हम एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देखते हैं। यहाँ चलते हैं हम।
किसमें, इंक्रीमेंट ऑपरेटर में। देखिए यहाँ पे हमको देखने मिलते हैं, एक तो आपको देखिए यहाँ पे दिख रहा है प्री इंक्रीमेंट, फिर आपको पोस्ट इंक्रीमेंट दिख रहा है, प्री आपको क्या दिख रहा है Decrement और पोस्ट Decrement दिख रहा है। तो हम यहाँ पे जो है एक एक करके हल करके देखते हैं। जैसे मान लो ये आपको दिख रहा है x की वैल्यू हमने टेन दी और इको करके प्लस प्लस x प्रिंट कराया, तो क्या प्रिंट करेगा, पहले ही प्लस कर दिया यानी कि एलेवन प्रिंट कराएगा। चलिए यहाँ पे इसको रन करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ आप देखिए एलेवन, एलेवन क्यों, क्योंकि पहले ही प्लस कर दिया। और फिर हम एक बार और करते हैं यहाँ पे आ, किसको इको करके हम करते हैं किसको, x को प्रिंट करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे प्लस प्लस करके फिर से x को प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ आप देखिए, यहाँ देखिए ट्वेल्व आ गया, मतलब जितने बार आप प्रिंट करोगे प्लस प्लस करके तो पहले ही वो प्रिंट करते चला जाएगा। चलिए इसको हम जो है कमेंट लाइन करते हैं, हम पोस्ट Decrement पोस्ट इंक्रीमेंट देखते हैं। पोस्ट इंक्रीमेंट का मतलब बाद में इंक्रीमेंट करेगा। चलिए यहाँ पे जो है इसको रन करिए, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, x की वैल्यू टेन दिए और इको करके हमने x प्रिंट करा, x प्रिंट होगा उसके बाद प्लस हुआ, यानी कि हमारे में आंसर में कोई चेंजेस नज़र नहीं आया। और हम अगर कर देते हैं यहाँ पे किसको, यहाँ डॉलर करके x और प्लस प्लस फिर कर देते हैं, तो अब देखिए इसको प्रिंट करता है कि नहीं। यहाँ देखिए एलेवन प्रिंट हुआ है ये वाला, ठीक है। बी आर लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ देखिए बाद में, मतलब दूसरी बार जब हम प्रिंट कर रहे हैं तो यहाँ पे ये बाद में उसको जोड़ ले रहा है। अगर Decrement की बात करें तो पहले ही Decrement, यानी टेन दिए हमने तो पहली बार में वो नाइन प्रिंट करेगा। क्यों, क्योंकि पहले प्री Decrement है, देखिए नाइन प्रिंट करा, और दूसरी बार में करेंगे तो एट प्रिंट करेगा। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। उसके बाद यहाँ बात करें हम पोस्ट Decrement की, तो यहाँ देखिए ये पहली बार में तो टेन प्रिंट करेगा, पर मैं इसी को इसी को कॉपी कर देता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर देता हूँ और माइनस यहाँ पे करता हूँ, तो यहाँ पे नाइन प्रिंट हो रहा है ये वाला, ठीक है। बी आर लगाएंगे तो आपको अलग से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये समझ में आया आपको Decrement ऑपरेटर और इंक्रीमेंट ऑपरेटर। अब बात करते हैं यहाँ पे हम नेक्स्ट जो ऑपरेटर है हमारे, नेक्स्ट जो है Logical ऑपरेटर। Logical ऑपरेटर मतलब होता है कि जैसे आप कंडीशन लगाते हैं, यानी कि शर्त के आधार पर आपको काम कराना है, तो हम यहाँ पर कंडीशन यानी कि Logical ऑपरेटर की बात करते हैं। तो एक होता है एंड ऑपरेटर, और एंड का मतलब होता है इस प्रकार से भी आप लगा सकते हैं और इस प्रकार से भी, यानी कि दोनों ही यहाँ पे वर्क करेंगे। मतलब यहाँ पे अल्फ़ाबेटिक रूप में भी कर सकते हैं और सिंबॉलिक रूप में भी कर सकते हैं। एक होता है और, तो और को आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं और आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं। और एक होता है नॉट, यानी कि अगर x बराबर हमने हंड्रेड दी है और अगर हम चेक कर रहे हैं नहीं है x बराबर हंड्रेड, तो यहाँ पे अगर रहेगा तो क्या होगा, ये फॉल्स आएगा, ठीक है। और अगर नहीं रहेगा तो ये ट्रू आएगा, ठीक है, क्योंकि वो कंडीशन को अपोजिट कर देता है, क्योंकि है तो नहीं है और नहीं है तो है। इस प्रकार से हम देख सकते हैं। तो देखिए ट्रू कब आएगा, जब x बरा x सही नहीं रहेगा, यानी कि x बराबर हंड्रेड नहीं रहेगा तब वो ट्रू आएगा। और अगर और की बात करें तो और क्या करता है, और करता है जैसे x एक्स को हमने चेक किए और हमने वाई को चेक किए, तो एक्स या वाई कोई भी एक सही हो तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ट्रू आंसर आ जाएगा, मतलब कोई भी यहाँ पे राइट होना चाहिए। और एंड क्या काम करता है, एंड करता है दोनों ही राइट होना चाहिए, यानी कि एक्स भी राइट होना चाहिए और वाई भी। जब तक कि दोनों कंडीशन सही नहीं होगी तब तक कि यहाँ पे ट्रू आंसर नहीं आएगा। सेम ऐसे यहाँ पे अल्फ़ाबेट रूप में भी आप देख सकते हैं और और एंड, तो हम सबको यहाँ पे यूज़ करके देख लेते हैं। आ, चलते हैं हमारे वी एस कोड में, और वी एस कोड में चलने के बाद हम यहाँ पे चलते हैं किसमें, Logical ऑपरेटर में। Logical ऑपरेटर आप देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए सबसे पहला हम देखें तो हमको यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट का उपयोग करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये बिना कंडीशनल स्टेटमेंट के यहाँ पे काम नहीं करेगा। तो इफ़ है, तो इफ़ इसके बाद हम जस्ट पढ़ने वाले अभी बेसिक रूप से समझ लीजिए आप। हालांकि आपने अगर पहले कोई लैंग्वेज पढ़ा होगा, जैसे जावा स्क्रिप्ट पढ़े हैं तो उसमें भी आप इफ़ देखे होंगे, सी, सी प्लस प्लस अगर पढ़ा है और नहीं पढ़ा तो हम आगे जो है, जैसे सी के वीडियो मैंने बना चुका हूँ, फिर से एक एडवांस सीरीज़ में लेके आने वाला हूँ, तो उसको भी आप देखेंगे तो अच्छा रहेगा। चलिए मैं यहाँ समझाता हूँ। एक्स की वैल्यू हमने ली है हंड्रेड, ठीक है, वाई की वैल्यू हमने ली है फिफ्टी। तो इफ़ मतलब एक कंडीशन लगा रहा है, यदि एक्स की वैल्यू, अब बराबर के लिए आपको सिर्फ इक्वल एक नहीं लगाना पड़ता है, दो इक्वल लगाना पड़ता है, तभी यहाँ इक्वल माना जाता है। तो x equal to hundred and यानी कि और बाय भी रहना चाहिए, यानी कि और मतलब होता है दोनों मिलाकर, ठीक है। तो बाय इक्वल टू फिफ्टी, दोनों क्या हो, सही हो, मतलब दोनों अगर सही हो, जैसे मान लीजिए एक्स की वैल्यू हंड्रेड, तो हंड्रेड यहाँ दी हमने, वाई की वैल्यू फिफ्टी है तो फिफ्टी यहाँ पे भी है, तो बराबर सही है, यानी कि अगर सही रहेगा तो इसके अंदर की स्टेटमेंट प्रिंट होगी, यानी कि इको में क्या होगा, हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाना चाहिए। चलिए यहाँ पे हम जो है इसको करके देखते हैं, यहाँ पे प्रिंट, यहाँ जाते हैं हम और यहाँ एंटर करते हैं, मतलब रिफ्रेश करते हैं, तो यहाँ practice dot P H P यहाँ रन हुआ और हेलो वर्ल्ड आ गया। क्यों? क्योंकि देखिए एक्स की वैल्यू हमने बोले थे हंड्रेड होना चाहिए और वाई की वैल्यू हमने बोले थे फिफ्टी होना चाहिए, दोनों सही है। अगर मान लो थोड़ा सा चेंजेस करते हैं, जैसे मान लीजिए फिफ्टी वन कर देते हैं, तो यहाँ क्या आना चाहिए, यहाँ कुछ नहीं आएगा, ठीक है। कुछ क्यों नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि जब ये कंडीशन सही नहीं है तो कुछ क्यों आएगा, यहाँ पे एल्स देना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे एंड ऑपरेटर जो है क्या करता है, जब तक कि दोनों वैल्यू सही ना हो तब तक कि यहाँ पर राइट आंसर शो नहीं होता। चलिए फिर से कर, कर देते हैं वापस, तो हेलो वर्ल्ड आ गया है, ठीक है। अब इसको मैं बंद कर देता हूँ। नेक्स्ट जो ऑपरेटर है वो हम देखते हैं यहाँ पे और, और मतलब होता है डबल, आप खड़ी लाइन भी लगा सकते हो और आप इस प्रकार से भी काम कर सकते हो। तो हम इसको स्लैश मतलब कमेंट लाइन से बाहर कर देते हैं। एक्स की वैल्यू हमने दी है हंड्रेड और वाई की वैल्यू हमने दी है फिफ्टी। और अगर हम यहाँ चेक करते हैं एक्स की वैल्यू होना चाहिए हंड्रेड और मतलब अथवा वाई की वैल्यू होना चाहिए एट्टी। तो देखिए दोनों में से कौन सी कंडीशन सही है, पहली वाली, यानी कि कोई भी एक रहना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, यहाँ पे आंसर प्रिंट हो जाना चाहिए। तो हमको चेंजेस तो यहाँ पे नज़र नहीं आएगा, परंतु हम अगर दोनों वैल्यू चेंज कर देते, जैसे मान लो मैं इसको भी चेंज कर देता हूँ, देखिए दोनों वैल्यू यहाँ हंड्रेड भी नहीं है एक्स के बराबर में और यहाँ वाई के बराबर में एट्टी भी नहीं है, यानी कि दोनों ही गलत है। जब दोनों गलत होगी तब ये आंसर नहीं मिलेगा।
ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं वो आंसर गायब हो गया। मतलब यहाँ यहाँ पे कोई भी एक कंडीशन सही होना चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं इसको एट्टी कर देता हूँ, ठीक है, इसको एट्टी कर दिया मतलब ये वाली कंडीशन सही है, ये वाली रॉन्ग है, परंतु एक सही है यानी कि क्या है, आंसर सही मिलेगा। तो ये आप समझ गए। और ठीक है, इसी प्रकार आप इनको भी हल कर सकते हैं। ये वाला आप करके देख लीजिए। यहाँ पे देखिए ये काम करता है एंड, ए एन डी के जैसे, और ये काम करता है और। ठीक है, हम करते हैं नॉट वाला। नॉट वाला करते हैं, जब आंसर सही रहेगा तब वो रॉन्ग दिखाएगा मतलब फॉल्स, और जब आंसर गलत रहेगा तब वो ट्रू दिखाएगा, क्योंकि पहले ही यहाँ पे नॉट लगा हुआ। नॉट मतलब ये वाला साइन, एक्सक्लेमेशन साइन। देखिए नहीं है बराबर 90 के, क्या एक्स, तो एक्स की वैल्यू तो क्या है, एक्स की वैल्यू 100 है। नहीं है बराबर मतलब सिंपल सी बात है, नहीं है, और नहीं है मतलब क्या है, आंसर प्रिंट होना चाहिए। चलिए यहाँ पे करके देखते हैं हम आंसर प्रिंट हो रहा है कि नहीं। आंसर प्रिंट हो गया है। अगर हम चेंज करते हैं, जैसे मान लीजिए 90 नहीं है बराबर 90 के, मतलब जबकि है वो, तो क्या होना चाहिए, यहाँ गलत है, ये चीज़ें गलत है, मतलब यहाँ पे कंडीशन उल्टी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको हेलो वर्ल्ड दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नहीं बोला जबकि है वो, तो यहाँ पे हम चेंज कर देते हैं। जैसे 90 के बाद में हम 80 भी करते हैं तो क्या बोल रहा है, नहीं है 90 के बराबर, तो नहीं है मतलब 80 है, तो सिंपल सी बात नहीं है, तो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड आ जाएगा। आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको। अब अगले जो ऑपरेटर है वो है आपका स्ट्रिंग ऑपरेटर। तो यहीं पे हम समझ लेते हैं, स्ट्रिंग का मतलब होता है दो दो जो टेक्स्ट होते हैं जो भी हम उनको जोड़ना चाहते हैं, यानी कि वेरिएबल में देखिए दो स्ट्रिंग हमारी स्टोर है, एक में हेलो है और एक में वर्ल्ड है, दोनों में टेक्स्ट है और दोनों को हम जोड़ना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम जो है इको करके टी एक्स टी यहाँ पे वन वेरिएबल लिखेंगे, डॉट डॉट जो है स्ट्रिंग ऑपरेटर है, क्यों? क्योंकि दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ पे यूज़ हो रहा है। तो ये टी एक्स टी टू दोनों को जोड़कर जो है इको कर देगा, इको मतलब प्रिंट कर देगा। चलिए करके देखते हैं इसको। ये देखिए हेलो वर्ल्ड आ गया। अब यहाँ पे देखिए आप ध्यान से, एक जो कॉमा मतलब डबल कोट है, डबल कोट के बाद एक स्पेस है, अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो क्या चेंजेस नज़र आएंगे। देखिए दोनों में स्पेस नहीं दिख रहा है, तो हमको दोनों में या तो यहाँ स्पेस देना पड़ेगा या तो यहाँ स्पेस देना पड़ेगा पहले। तो आप रिफ्रेश करके देखिए, देखिए यहाँ हेलो वर्ल्ड, तो ये कॉन्कैटिनेशन यानी स्ट्रिंग को जोड़ने के लिए ऑपरेटर होता है। फिर नेक्स्ट अगर बात करें स्ट्रिंग से संबंधित एक और ऑपरेटर है, तो यहाँ हम इसको देख लेते हैं। देखिए पहले हम हमने हेलो रखे, दूसरे में हमने वर्ल्ड लिखे और दोनों में स्पेस दे दिए, और दोनों को यहाँ पे जो हो रहा है क्या कर रहा है, देखिए एक ही हमने इको कराए हैं, मतलब क्या है जो टी एक्स टी है, टी एक्स टी वन, उसमें जो टी एक्स टी वन है उसमें क्या है हेलो, और टी एक्स टी टू में वर्ल्ड है। तो यहाँ पे इक्वल कर दे, पर इक्वल करने के साथ साथ में जोड़ना भी है, तो सिर्फ डायरेक्ट इक्वल कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, टी एक्स टी वन में हेलो है परंतु अब वर्ल्ड स्टोर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर ये नहीं लगाएंगे, चलो हम इसको एक, एक बार हटा कर देखते हैं और इसको रन करके देखते हैं, तो क्या आ रहा है, वर्ल्ड बस आ रहा है। पर अब ये हम डॉट लगा देते हैं, डॉट लगाने का मतलब है कि जोड़कर, यानी कि जो डॉट है वो कॉन्कैटिनेशन है, स्ट्रिंग मतलब जो टेक्स्ट वन है उसमें हेलो है और उसमें जोड़ दे क्या टी एक्स टी टू, यानी कि कॉन्कैटिनेट कर दे। तो अब देखो जरा आंसर, अब हेलो वर्ल्ड आ रहा है, यानी कि स्ट्रिंग को जोड़ने का ऑपरेटर है, ठीक है, कॉन्कैटिनेशन और Assignment, ठीक। इसको हम वापस कर देते हैं।
फिर एक होता है Assignment ऑपरेटर, ठीक। Assignment ऑपरेटर के बारे में हमने देख चुके हैं अभी, ठीक है। सभी जो ऑपरेटर है वो यहाँ पे हम समझ चुके हैं। तो आप देखिए यहाँ पे हमने सारे ऑपरेटर्स के बारे में यहाँ पे विस्तार से समझ लिया। तो ये सारे ऑपरेटर आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। कॉन्केटिनेशन Assignment करके है, फिर कॉन्केटिनेशन, इसके अलावा हमने जो पीछे सारे ऑपरेटर्स हैं उनके बारे में यहाँ पे विस्तार से Assignment जो भी है यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर देख लिया है। जो मॉड्यूलस ऑपरेटर है, मल्टीप्लाई, ये सारे ऑपरेटर हमारे पहले ही हो चुके हैं। I hope सारे ऑपरेटर्स आपको यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ बता सकते हैं कि आपको क्या दिक्कत है। मैं अगले जो भी वीडियो आने वाले उसमें आपका ये सॉल्यूशन ज़रूर दे दूँगा।